हेलो वीवर्स अन्बोक्सिंग डिया में आप सब का स्वागत है और में हमरान आज मेरे पास यह पिछो डिवाइज है यह है रेड्मी नूट 11 प्रो स्मार्टफॉन 6GB 128GB इंटर्नल स्टोरेज वेरियन के साथ में पैंथॉम हुआइट खलर में ज्या दूस्तों काफी प्राइस के इसाप से क्या आपको यह डिवाइस लेना चाहिए या नहीं तुगा इस वीडियो को आपन तक जरूर देखेगा नीचे दिये गए रड़ बड़ं को क्ली करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे साथ इसाथ बले कि उनको जरूर दबाना ताकि आने वली वीड और यह रहा दुस्तों Redmi Note 11 Pro स्मार्टफोन कुछ इस तरीकी से स्मार्टफोन की बोक्स यहाँ पर देखने को मिल रहा है बड़े एक्षर में Redmi Note 11 Pro इसके लवा Mika Branding India's No.1 स्मार्टफोन ब्रांड इस स्मार्टफोन की लोगो बोक्स के उपर यहाँ पर हमें यह देखने को मि रफी ज्यादा अच्छा डिवाइस है क्योंकि डिवाइस की फीचर्स इतना ज्यादा अच्छा है मैं इस वीडियो में शियर करूंगा जरूर बोक्स के बीच हाइलेट किया गया है डिवाइस की स्पेसिफिकेशन से रड्मी नूट 11 प्रो हंड्रेड एंट ट्वंटी हर् प्रिवाइस के साथ इसस्मार्टफों की स्पेसिफिकेशन से रड्मी नूट 17 ट्रिवाइस प्रोफ और दिवाइस में श्क्रीज हर्ट टार्च संप्लिंग रेट तो डेफिनिटली बहुत ही अच्छ इस्पेसिफिकेशन से बीचेल्स के साथ मैं आप लोगे साथ इसी स् शेयर करता हूंगा तो आइस वीडियो का अपन तक जरूर देखिएगा बॉक्स को अन्बॉक्स कर दिया है यहां पर एक सेक्शन इसके अंदर सीम एक्टर डोकुमेंटेशन और एक्टेंस पारेंट केस को वर यहां पर देखने को मिलता है और यह रहा रेड्मी नूच 11 प्र अट्राक्टिब लुक्स है फ्लैट बैक बोड़ी यहां पर दिया गया है डिवाइस के बैक बोड़ी में क्वाइट रियर खेंबला लगा हुआ है लेड्मी के ब्रैंडिंग और काफी चाहसा डिजाइन है बैक बोड़ी के तरफ अगर देखा जाए और डिवाइस की फ्रेम देखने को मिलता है और जो बैक बोड़ी है ग्लास का बैक बोड़ी दिया गया है आईप फाइप त्री डॉस्ट एंड इस्प्लेश रेजिस्टेंट है यह डिवाइस और हाइब्रीड ड्यॉल सिम के साथ यह डिवाइस आता है डिवाइस की साइड में बोलियूम 3.5 mm audio jack noise cancellation microphone और IR blaster तो सभी option available है dual speaker के साथ यह डिवाइस है और काफी अच्छा build quality design मुझे लगा आपको कैसा लगा नीचे comment किरके जरूबत है अगर अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और इसी smartphone की display कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है काफी एक अच्छा quality क display यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया गया है पंच्छोल केमरे के साथ इस smartphone की display नजर आ रहा है मैं खरार हो गरा दिखाऊंगा display की यहाँ पर देख सकतो एक large screen है guys 6.67 inches का एक बढ़िया quality का display प्रोवाइड कर दिया गया है super amoled display है 120 hertz refresh rate 360 hertz यहाँ पर touch sampling rate दिया गया है और काफ इस प्रेमोलर डिस्प्लेए 6.67 inches का यहाँ पर पंच्छोल केमरे के साथ इस smartphone की display है 700 नेजर टाइब का brightness है full HD plus resolution के साथ यह device यह 1018-2400 का pixels 395 ppi रिखा गया है device की display में और protection के लिए कॉर्णिंग को रिले क्लास 5 के बडिक्शन दिया गया है तो अवराल मुझे तो खास करके Redmi Note 11 Pro स्मार्टफून की display बहुत ज्यादा अच्छा लगा आपको खास experience मिलेगा इसी smartphone की display में जबरदस्त डेफिनेटली स्मार्टफून की display है और protection के लिए यहाँ पर डिस्प्ले म अच्छा है डिजाइन अच्छा है इससे काम नहीं चलेगा डिवाइस के performance यानि speed बरावर होना चाहिए या इच्छा होना चाहिए डिवाइस में 6GB RAM है इसके लबावा 2GB extra RAM दिया गया है यानि 8GB RAM है 128GB internal storage इसी smartphone में दिया गया है और अलग-अलग variant है आप खरीश सकते हो 6GB 64 GB 6128 8128 तीन वरियन में डिवाइस है औक्टाकवर पसर दिया गया है 2GHz 2.05GHz clock speed के साथ में एक प्रसेसर जो मिडेटेक के है मिडेटेक लिए G96 गेमिंग चिपसेट है 12NM fabrication में ये औक्टाकवर पसर है GPU Mali G57 MC2 GPU दिया गया है तो अबरॉल कहीं नहीं कहीं बड़िया experience मिल लेटेस्ट हाड इन दिया गया है Android version 11 है अपडेट भी आपको 12 मिल जाएगा बहुत ही जल यहाप है आपको performance के मामले में device बहुत ही इच्छा मिलेगा gaming हो speed के लिए हो आप बिग्मी जैसे गेम खेलते हो या फिर Free Fire जैसे गेम कहलते हो डिवाइस में बड़िया मस तरीके से आप definitely से smartphone में gaming खर सकते हो क्योंकि device के processor काफी अच्छा है में डेरे के लिए G96 gaming के लिए जबरदस प्रोसेसर है इसके लिए display भी काफी ज्यादा इंपोर्टन रहता है gaming के मामले में तो display भी Super AMOLED display है और यहापे हमें एक अच्छा खासा color भी यहापे देखने को मिलता है display के मामले में और डिवाइस में जो बैटरी दिया गया है 5000 mAh बैटरी है 67 watt फासिंग सपोर्ट है बहुत ही तेजी तरीके से device को चार्ज कर पाओगे 15 मिनिट में device 51% तक चार्ज हो जाएगा और यहापे power delivery का जो यहापे option है 3.0 है quick charging support है 3 plus और एक चीज में यहापे add करना जाद प्रसेजर खराब नहीं अच्छा है लेकिन price range के इसाब से थोड़ा सा बेटर प्रसेजर होना जाई है ता device में fingerprint scanner face unlock सभी option available है चलिए set करते है fingerprint scanner जो side mountain है और देखते है किस तरीके से perform करता है almost मैंने यहापे set कर दिया है side mountain fingerprint scanner और काफी अची तरीके से यहापे set हो चुका है और faster यह slow है देखते है और fingerprint scanner जैसे ही touch करता हो guys प्रेस करता हो डिवाइस unlock हो जाता है within nanosecond 0.3 second जैसा लगता है डिवाइस को unlock होने में और face unlock से भी इस स्मार्टफोन को unlock कर पाऊगे और चलिए दूस्तों फिलहाल बात कर लेती इसी स्मार्टफोन की camera specifications के उपर क्यूंकि device क camera है 108 Megapixel का primary camera pro mode में guys aperture f1.9 के साथ में इसके लवा ultra wide angle lens है 8 Megapixel aperture f2.2 macro lens and depth sensor के लिए 2 plus 2 aperture f2.4 and device में 16 Megapixel selfie तरह दरे की option available है video graphic के मामले में 1080p 30 fps पे rear end front facing camera के साथ आप video shoot कर पाऊगे या बरपूर मातरा में smartphone में दिया गया है short videos और documents का photos और सभी स्मार्टफोन के साथ आप कर पाऊगे तो definitely अच्छा खासा यहाँ पे हमें specifications camera के मामले में देखने को मिलता है इसके लवाँ यहाँ यहाँ चुडियर सपोर्ड़ है AI सपोर्ड़ है तरह दरे की filter से google lens यहाँ पर provide कर दिया गया है तो camera में सभी आपको यहाँ पर option देखने को मिलता है और चलिए कुछे photos क्लिक करते हैं और देखते हैं कि output कैसा निकालता है और यहाँ पर देखे गाइस कुछ इस तरीके से हमें result देखने को मिलता है selfie काफी अच्छा है natural photos देखने को मिलता है color वगरा काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पर expose हो रहा है देखे गाइस किस तरीके की detail है सभी यहाँ पर clear हमें चीज़ें देखने को मिलता है और low light indoor condition में भी यह device बहुत ज्यादा अच्छा perform करता है और pro mode में यह जो photos है मैंने normal mode में खीचा है pro mode में इससे better हमें quality देखने को मिलता है मैं यहाँ पर चलिए बाहर निकल के कुछ photos क्लिक किया है उनको भी यहाँ पर share कर लेते हैं काफी ज्यादा अंदर है लेकिन flash काम बहुत ही अच्छी तरीके से करता है और यह देखिए output बहुत ज्यादा अच्छा है बहार रात में कुछ इस तरीके से हमें output देखने को मिलता है इसी smartphone में Redmi Note 11 Pro में तो guys overall इस smartphone की camera specifications के ओपर review करो तो विडियोग्राफी के मामले में मुझे 4K support देना चाहिए ते मेरे खायाँ से लेकिन यहाँ पर 1080p दिया गया है लेकिन जो photography है ना guys वह बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलेगा और device की selfie भी 16MP aperture f2.5 के साथ में और चली दूस्तों आप बात कर लेते हैं इस smartphone की price के बारे में और इसी Redmi Note 11 Pro स्मार्टफोन की 6GB 120, 8GB मेरे पास जो variant है इसका price है 18,999 रुपी से अन्यों मॉस 19,000 का device है 8GB 120, 8GB variant का price है 20,999 रुपी से अन्यों 21,000 का device है तो price range के इसाब से specifications को देखा जाए जवरदस्त स्मार्टफोन है यह Redmi Note 11 Pro तो मुझे यहाँ पर processor को चोड़ के बाकी specifications price range के इसाब से काफ़ी अच्छा लगा processor मेरे खाया से 5G chipset कुछ दिया जाता तो better होता लेकिर मेरे के लिए G96 दिया गया है price range के इसाब से तोड़ा साब यहाँ पर कमी मुझे महसूस है बाकि overall phone तो इसा वर्दस से तो तो यह दोस्तों Redmi Note 11 Pro Phantom White स्मार्टफोन के unboxing और इस स्मार्टफोन के बारे में उम्मिध है आप सबको वीडियो जरूर पसंदा होगा अगर वीडियो पसंदा है तो प्लीज वीडियो के लिए लाइक करते जोर चैनल को सब्सक्राइब करते जोर अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर किजेगा तब तक लिए बाई ठेक क्यार और जय हिंद